हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नबील है। Fire-Boltt की GPS tracking वाली स्मार्ट वॉच का रिव्यू मैंने कुछ दिन पहले किया था और उसमें बताया भी था आपको कि एक और स्मार्ट वॉच इनकी हमारे पास आने वाली है जिसके अंदर आपको जीपीएस फीचर देखने मिलने वाला है। तो ये है दोस्तों वो Smartwatch Fire-Boltt Quest, और ये भी वैसे ही अफोर्डेबल प्राइस में काफी सारे अमेजिंग फीचर्स लेके आ रही है। तो चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं, एक एक फीचर्स का चेकआउट करते हैं और देखते हैं क्या ये वॉच लेने लायक है या नहीं। तो ये गाइस Fire-Boltt Quest का बॉक्स, यहाँ पे दो कलर्स में ये वॉच है, लेकिन बॉक्स के ऊपर सिमिलर ही नजर आ रही है। वैसे एक ब्लैक है, दूसरी मिलिट्री ग्रीन है। और इन बॉक्सेस के पीछे दिए हुए है क्यूआर कोड, जिसको स्कैन करके आप एंड्रॉइड आईओएस दोनों डिवाइसेस के साथ जो है इनको पेयर कर सकते हैं। बॉक्स के अंदर आपको सबसे पहले देखने मिलेगी ये वॉच, और इस वॉच के साथ आपको मिलता है एक मैग्नेटिक चार्जिंग केबल जो इसके बॉटम में अटैच होकर इसको चार्ज करता है। वॉच की यूजर मैनुअल भी मिलती है और मिलते हैं कुछ फ्रीबीज। अब चेकआउट करते हैं दोस्तों Fire-Boltt Quest। तो यहाँ पे ये वॉच मेरे पास दो कलर्स में है, एक मिलिट्री ग्रीन है, दूसरा ब्लैक कलर है। वॉच कंप्लीटली रगेड लुक के साथ आती है और रगेड Build के साथ आती है। और यहाँ पे रबराइज मटेरियल वाले बॉडी कलर वाले ही स्ट्रैप्स आपको देखने मिलते हैं जो कि पानी में भी खराब नहीं होंगे। वॉच के Display के ऊपर इसके जो एजेस है वो रेज्ड है ताकि अगर गिर जाए वॉच तो इसका Display जो है वो डैमेज ना हो। तीन बटन आपको यहाँ पे मिल जाते हैं जिसकी फंक्शनलिटी आगे समझाऊंगा, और इन बटन में एक फंक्शनल डिजिटल क्राउन भी है। वॉच के बॉटम में इसके सेंसर्स और इसका चार्जिंग पोर्ट है, और क्योंकि ये एक Bluetooth Calling स्मार्ट वॉच है तो बॉटम में आपको स्पीकर और माइक के होल्स भी देखने मिलते हैं। Watch IP sixty seven dust and water resistant भी है, तो पानी में आप इसको भिगा सकते हैं। और ये वॉच आपके हाथ में काफी स्मार्ट लगेगी, साथ ही बहुत ही कंफर्टेबल टू वेयर भी है। दोस्तों इस वॉच को Setup करना बहुत ही ईजी है। आपके पास एंड्रॉइड है या फिर आईफोन है, जो भी है, इसको बस इस क्यूआर कोड को आपको स्कैन कर लेना है अपने फोन से। लिंक आएगा, लिंक पे टैप कर लो और ये एप्लीकेशन आपके ऐप स्टोर या प्ले स्टोर पे अवेलेबल होता है, कहीं और से आपको डाउनलोड करने की जरूरत नहीं। ऐप डाउनलोड इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे ऐड डिवाइस पे आप बस टैप कर लीजिए और उसके बाद आपकी वॉच जो है यहाँ से आपको चूज कर लेना है। बस that's it, आपकी वॉच कनेक्ट होगी आपके फोन के साथ। Fire-Boltt Quest के Display की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको 1.39 इंचेस का एक राउंड एचडी Display देखने मिलता है जिसकी ब्राइटनेस काफी अच्छी है। आउटडोर विजिबिलिटी में आपको प्रॉब्लम नहीं आती, व्यूइंग एंगल्स भी आप देख सकते हैं काफी इसके अच्छे हैं। और यहाँ पे जो बेजल्स है वो भी मिनिमम आपको देखने मिलेंगे क्योंकि राउंड डायल वाली वॉच है। और Display को इस्तेमाल करना भी जो है काफी ईजी है, काफी स्मूथ है, आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब User Interface का चेकआउट कर लेते हैं तो यहाँ पे टॉप से बॉटम की तरफ स्वाइप करने पे आपको कंट्रोल सेंटर मिलता है जहाँ पे आपको सारे बेसिक कंट्रोल्स देखने मिल जाते हैं। यहाँ पे आप एक ई कार्ड भी स्टोर करके रख सकते हो जिसको स्कैन करके कोई भी आपके Instagram को जो है फॉलो कर सकता है, आपको गूगल पे पे पेमेंट्स कर सकता है, ये सारी चीजें पॉसिबल है। बॉटम से ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे तो यहाँ पे आपके मैसेज के नोटिफिकेशन, आपके एसएमएस, व्हाट्सएप, ईमेल सब नजर आएंगे आपको। राइट टू लेफ्ट स्वाइप करेंगे तो यहाँ पे इंडिविजुअल एप्लीकेशन में आप चले जाते हैं और लेफ्ट टू राइट स्वाइप करने पे आप आ जाते हैं इसके मेन्यू में। और यहाँ पे देख सकते हैं इसका जो इंटरफेस है एकदम लैग फ्री है। अब यहाँ पे तीन बटन भी दिए हुए हैं जिसमें से एक डिजिटल क्राउन है जिसको रोटेट करेंगे आप तो यहाँ पे वॉच फेस चेंज हो जाएंगी और मेन्यू में भी स्क्रोलिंग के ये क्राउन जो है आपके काम आ सकता है। साथ ही इस डिजिटल क्राउन को प्रेस करेंगे तो आप सीधा बाहर निकल जाएंगे, यानी कि वॉच फेस पे डायरेक्टली आ जाएंगे। और अगर आप ये ऊपर वाले बटन को प्रेस करेंगे एक बार तो एक एक करके आप बैक जाते हैं स्टेप बाय स्टेप। बॉटम वाला बटन जो है ये स्पोर्ट्स मोड का बटन है और यहाँ से आप डायरेक्टली स्पोर्ट्स मोड एक्सेस कर सकते हैं। स्पोर्ट्स मोड की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे 120 प्लस आपको स्पोर्ट्स मोड देखने मिलते हैं। तो जो भी आप स्पोर्ट्स एक्टिविटी करते हो आप इसी वॉच से ट्रैक कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे कुछ स्पेशल चीज भी है स्पोर्ट्स मोड के अंदर, जैसे यहाँ पे GPS walking, running, cycling, trail running और जीपीएस ऑन फुट का ऑप्शन है। क्योंकि ये एक जीपीएस स्मार्ट वॉच है, सैटेलाइट के साथ डायरेक्टली कनेक्ट हो जाती है। तो जीपीएस के ज़रिए से आपका पूरा ट्रेल, आपका पूरा रूट जो है ये ट्रैक करेगी और नेटवर्क नहीं होने पे भी आपको पता चल जाएगा कि आपने कौन सा रूट फॉलो किया है, कहाँ कहाँ से आप गुजरे हो। तो जो लोग आउटडोर एक्टिविटीज करते हैं उनके लिए ये GPS tracking वाली फंक्शनैलिटी जो है काफी सही है और सिक्स थाउजेंड रुपीज तक के प्राइस ब्रैकेट में भी आपको ये फंक्शनैलिटी जो है मिलना मुश्किल है। तो इन्होंने काफी कम प्राइस में GPS tracking इस वॉच के अंदर दी है। Health features की बात करें दोस्तों, सबसे पहले आपको एक्टिविटी वाला टैब मिलता है जो डेली एक्टिविटीज, कैलोरी बर्न वगैरह जो है आपके ट्रैक करेगा। उसके बाद स्लीप ट्रैकिंग है, उसके बाद twenty four seven heart rate monitoring है जिससे आप अपना हार्ट रेट ट्रैक कर सकते हो। ब्लड ऑक्सीजन लेवल चेक करने के लिए एसपीओ टू का भी ऑप्शन दिया गया है और लेडीज के लिए यहाँ पे मेंस्ट्रुअल साइकिल ट्रैकिंग भी है। इस वॉच में और भी काफी सारे एडिशनल फीचर्स दिए गए हैं, जैसे आपको यहाँ पे एआई वॉइस असिस्टेंट मिलता है जिसपे टैप करके आप गूगल असिस्टेंट और सीरी को ट्रिगर कर सकते हो। लोकल वेदर आप ये इस वॉच से चेकआउट कर सकते हैं along with local weather forecast. Camera के शटर बटन के तौर पे अपनी वॉच को यूज कर सकते हैं और साथ ही आप म्यूजिक भी कंट्रोल कर सकते हैं अपने फोन का। टाइमर, अलार्म, स्टॉप वॉच जैसे यूजफुल फीचर्स भी इसमें दिए गए हैं और अगर फोन नहीं मिल रहा तो वॉच से फोन को फाइंड कर सकते हो। कैलकुलेटर का भी यहाँ पे ऑप्शन है और टाइम पास करने हो तो कुछ गेम्स भी इन्होंने इसके अंदर बिल्ट इन दिए हुए हैं। अब चेकआउट करते हैं इसकी Bluetooth Calling फंक्शनैलिटी और उसकी लाउडनेस। तो यहाँ पे आपको Bluetooth Calling के अंदर जो कॉल्स आते हैं और जो कॉल्स आप मेक करते हो सब इस वॉच से आप कर सकते हो। रिसेंट कॉल्स का आपको ऑप्शन मिलता है, डायल पैड मिलता है डायरेक्टली कॉल्स करने के लिए। रिसेंट कॉल्स में इनकमिंग, आउटगोइंग, मिस कॉल सब दिखाएगा और कॉन्टैक्ट्स में जाएंगे तो आप कॉन्टैक्ट स्टोर करके रख सकते हो। एक मैंने स्टोर किया है, इसको कॉल करके देखते हैं कितनी लाउड है इसकी आवाज।
आपके द्वारा डायल किया गया नंबर अभी व्यस्त है, कृपया कुछ समय पश्चात प्रयास करें।
तो जैसे आपने सुना गाइज, यहाँ पे काफी लाउड और क्लियर वॉल्यूम है इसकी। आप आउटडोर में भी रहेंगे, आप इस पे कॉल्स ले सकते हैं। अब गाइज इसका ऐप चेकआउट कर लेते हैं। The fit नाम का एप्लीकेशन है इनका, जिसके अंदर आपको मेन पेज के ऊपर सारे जो आपके हेल्थ पैरामीटर्स है वो देखने मिल जाएंगे। Heart rate, blood oxygen level जो मैंने अभी कैलकुलेट किया था थोड़ी देर पहले चेक करने के लिए। उसके बाद सेकंड टैब में आपको आपके एक्सरसाइज रिकॉर्ड्स के साथ साथ जीपीएस रनिंग और GPS trail running, indoor running, ये सारा का पूरा एक मैप देखने मिलेगा। आप कहाँ कहाँ गए थे, कहाँ से गुजरे थे, वो सारा कुछ यहाँ पे आप देख पाएंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट टैब के ऊपर देखने मिलते हैं वॉच फेस गैलरी और यहाँ पे आपको देखने मिलते हैं 500 प्लस वॉच फेसेस। तो अपनी मर्जी का जो भी वॉच फेस है यहाँ से आप लगा सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। उसके बाद alarm, shutter button, e card, ये सारी चीजें आप यहाँ से कर सकते हो मैनेज। और लास्ट टैब में देखेंगे तो यहाँ पे आपको प्रोफाइल, गोल और एप्पल हेल्थ का ऑप्शन भी देखने मिलता है। तो अगर आपके पास एक आईफोन है तो एप्पल हेल्थ के अंदर सारा डेटा ये वॉच रिकॉर्ड करेगी और एंड्रॉइड फोन है तो गूगल फिट या गूगल हेल्थ के अंदर भी सारा डेटा रिकॉर्ड कर सकती है ये। अगर इतने सारे अच्छे फीचर्स के साथ Fire-Boltt Quest जो है ये 300 mAh capacity की Battery के साथ आती है, जो कि एक स्मार्ट वॉच के लिए काफी अच्छी Battery कैपेसिटी है और ये आपको अच्छी Battery लाइफ भी निकाल के देगी। Pricing की बात करें तो इसका Pricing इन्होंने बहुत ही अफोर्डेबल रखा है, ओनली वन ट्रिपल नाइन इसका प्राइस है और इस प्राइस पॉइंट में मेरे हिसाब से ये किलर डील है, क्योंकि इतने सारे फीचर्स आपको इस वॉच में दिए, खास करके इसका GPS tracking फीचर जो कि इस प्राइस पॉइंट पे और किसी वॉच में नहीं मिलता। तो अगर आपको Fire-Boltt Quest लेना है दोस्तों, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जाके इसको आप परचेस कर सकते हो। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.